ब्रिंदा व्लोक्स में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है उमीद करती हूँ आप लोग स्वस्त होंगे मस्त होंगे और ब्यस्त होंगे दोस्तों आज जो चर्चा करेंगे मसूर इंडियन तमिल हिरोईन भावना मैनन के बारे में जो कार्थिका मैनन जिनकी स्टेज डाम मैनन से यह बहतर मानी जाती है एक भारतिय अविनेत्री हैं जो तमील और तेल्गू फिल्मों के अलावा मुक्य रूप से मलियालम और कंणडभासा की फिल्मों में काम किया है यह दो केरल राज फिल्म पुरुसकार और एक फिल्म फेर पुरुसकार जो है इनको सम्मानित क किया गया इनका जन्म 6 जून 1986 त्रिशूर केरल में हुआ और इनकी सिक्षा होली फैमिली कॉन्वेंट गर्ल्स हाई स्कूल त्रिशूर और यह अभिनेत्री और नर्तकी है और यह बर्तमान से अभी तक कारिकाल कर रही है और इनका जो है जीवन साथी नवीन और 2018 मिनों ने शादी की इनकी पिदागी का नाम श्री बाल चंद्रन पुमाता का नाम पुष्पा और फिल्म फियर पुरुसकार से इनको सम्मानित किया गया इनकी बहुत सारी फिल्म है दोस्तों और इनका जो प्रारंदिक जीवन रहा वो भावना का जन्म जो है वो कार्टिका मैनन के रूप में 6 जून 1986 को केरल के त्रिशूर में हुआ था वो पुष्पा और सायक चायकर जीवाल चंद्रन की बेटी हैं उनका एक बड़ा भाई जैदेव है उन्होंने अपने स्कूली सिक्षा होली फैमली कॉन्वेंट कर्सा हाई स्कूल त्रिशूर से की और भावना जो है वो अपने खुद को एक बेचैन व्यक्ति और एक ऐसे व्यक्ति के रूप में वर्नित की जिन्हें जो है समालना मुस्किल था वो छोटी थी तो एक अबनेत्री बनने का सपना देखती थी और उन्हें फिल्म में ब्रेक मिला जब वो एक ग्यार्मी कच्छा में पढ़ती थ दोस्तों 16 साल की मुर में उन्होंने मलियालंग फिल्म नंबल 2002 से डेब्यू किया ये फिल्म बेवसाई ग्रूप से सफल रही उसके बाद कई सारे फिल्म इनके रिलेज हुई और 2006 में से लेके लगातार इन्होंने कई जो है मलियालंग फिल्म हिट पिक्चर इन्होंने दि दोस्तों इनकी व्यक्तिकत जीवन की बात की जाए दो भावना जो मैनन जो है वो कन्नड फिल्म नमाता नभीन जो है उन्ज की साथ इनकी सगाई भी 2017 में और 18 में उने शादी की और 22 जनवरी और इनकी पुरसकार की बात की जाए तो बहुत सारे विशेश उल लेखनिय पुर पुरसकार मिला तो दोस्तों बहुत सारी पिक्चर आई इनकी और अभी आने वाली है तो उमीद करती हूं भगवान इन्हें सफलता दें और आगे बढ़ें और हम सभी को इनकी पिक्चर देखने को मिलें और आपको अगर वीडियो पसंद आया तो ज्यादा से ज्यादा श झाल झाल